हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BOSS Infozone में। हमारे दिव्यांग साथियों द्वारा पूछा गया सवाल, सर क्या हमें प्लेन की यात्रा में फ्री यात्रा करने की अवसर मिलेगा या नहीं मिलेगा? अगर मिलता भी है तो हमें कितना किराया मुहैया करना पड़ेगा, प्लेन में खर्च करना पड़ेगा हवाई यात्रा करने के लिए? गाइज, ये वीडियो छोटी सी है और आपकी डाउट क्लियर हो जाएगी। हम आज आपको बताएंगे कि प्लेन में कौन सा एरोप्लेन है जो दिव्यांग व्यक्तियों को, दिव्यांग लोगों को हवाई यात्रा में छूट देता है, उसके साथ साथ उनके साथ कोई व्यक्ति जा सकता है या नहीं जा सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, हम बता दें, सबसे पहले जितने भी सारे प्लेन है, स्पाइस जेट है या फिर जो भी है, एयर इंडिया है या फिर अलग-अलग प्लेन है, उनमें सबसे पहले और एक ही एकमात्र एयर इंडिया ही है जो दिव्यांग व्यक्तियों को प्लेन में मिनिमम फिफ्टी परसेंट का लाभ देता है। अगर आपको प्लेन का यात्रा करना है तो काउंटर पे एक हफ्ता पहले जाकर अपना टिकट बुक करवाना रहता है। जो भी टिकट का ओरिजिनल रेट होता है, जीएसटी वगैरह छाट कर उसके ओरिजिनल रेट में से आपका पचास परसेंट लगता है। दूसरी, आपके साथ किसी भी व्यक्ति का एक पैसे का आरक्षण नहीं मिलेगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको बता दूं आपका कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा ये रिजर्वेशन छूट वाली टिकट प्राप्त करने के लिए, एरोप्लेन में यात्रा करने के लिए। सबसे पहले जो आपका डॉक्यूमेंट है यूडीआईडी कार्ड, ये लेटेस्ट आपका प्रमाण पत्र लगेगा। अगर आपका पुराना वाला भी है तो चलेगा, बट आप अगर नया वाला बनवाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। शायद वो लोग ले या ना लें, इस बात को आपको ध्यान रखना है। जहाँ तक दिव्यांगजन का सवाल था, हमने आप लोगों को जवाब दे दिया। अगर आपके मन में इसके अलावा और भी कोई डाउट है या फिर कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारी जानकारी आप लोगों को कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए हम मिलेंगे एक ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर दोस्त।